देखो दुनिया का हर इंसान तयार बैठा है तुम्हारी जगह लेने के लिए लेकिन अगर तुमको अलग जगह और अलग पहचान बनानी है अपने परिवार और अपने माता पिता के सपने पूरे करने है उन्हें एक अच्छी जिन्दगी देनी है तो तुम्हें दुनिया के हर इंसान से ज्यादा मेहनत करना होगा ताकि तुम जिन्दगी के उस बुलंदी को चुपाओ जिसका तुमने सपना देखा था तुम्हें तब तक मेहनत करना पड़ेगा जब तक तुम्हारी जिन्दगी वैसे ना बन जाये जैसा तुम बनाना चाहते थे हम सभी के लाइफ में एक समय ऐसा आता है जब हमें कोई रास्ता दिखाए नहीं देता कुछ भी समझ नहीं आता कि आगे करें तो करें क्या लेकिन ये वही समय होता है जब तुम्हें आखे बंद करके पूरे दिल से महनत करना पड़ता है क्योंकि फर्ष से अर्ष तक पहुँचने के लिए तुम्हें महनत भी दुगनी और तीगुनी करनी पड़ती है और जैसे जैसे समय बित्ता है तो अपने आप नए रास्ते दिखने लगते है याद रखना अकेले में सांती से की गई महनत जब रंग लाती है तो सफलता खुद सोर मचाती है बंद दरवाजे के पीछे से की गई महनत जब रंग लाती है तो वह भविस्य के बहुत सारे रास्ते और बहुत सारे दरवाजे खोल देती है अपने कायरे में इस तरह डूब जाओ कि सफलता के अलावा कुछ भी मनजूर ना हो महान लोगों की कब तक सुनोगे अब तो महान बनने की दोड में सामिल हो जाओ वसीहत अपने नाम लिखवा लेने से कुछ नहीं होगा ये तो उडान ही तय करेगा कि आसमान किसका होगा चाहे कथा हो, कहानी हो या कोई फिल्म हो इसमें संघर्स हमेशा हीरो के जीवन में ही आता है जिन्दगी जीनी है तो तकलीफ तो होगी ही वरना मरने के बाद तो जलने का भी एहसास नहीं होता पूरी ताकत लगा दो खुद को काम्याब बनाने में क्योंकि काम्याबी ही सब कुछ है आज के जमाने में बिना चाहे सब कुछ मिल जाना भाग्य है और महनत करके मन चाहे चीज को पाना सब भाग्य है जो कमजोर होते हैं, वही किस्मतों का रोना रोते हैं, वरना सफल इनसान तो विपत्तियों में भी मोके की तलास कर लेते हैं, नया दिन है, नई बात करेंगे, आज हार कर सोए थे, कल नई सुरुवात करेंगे